हमने द्रौपदी के चीरहरण के बारे में तो सभी लोगों को ज्ञान होगा ही, परंतु आधुनिक काल में द्रौपदी के साथ न केवल चीरहरण होता है बल्कि उनके साथ चरित्रहरण भी किया जाता है। और इस आधुनिक काल के चीरहरण में एक दुशासन भी है, जो दुशासन अभी शायद मुझे बताया जा रहा है समाचार चैनलों के माध्यम से कि वो गिरफ्तार हुआ है। एक दुर्योधन भी है और वो भरी सभा में बैठे हुए और बाहर खड़े धृतराष्ट्र भी हैं, जो इस पूरे मामले को कई दिनों से इंटरनल मैटर इंटरनल मैटर कहकर किसी ना किसी तरीके से इस पर पर्दा डालने का भरसक प्रयास कर रहे थे। सात फेज के इलेक्शन है, इनका चार फेज का रिस्पॉन्स है। ये रिस्पॉन्स क्या है? पहले साइलेंस, बहत्तर घंटों तक साइलेंस रखना है। फिर साइलेंस के बाद थोड़ा सा एक्सेप्टेंस, जो संजय सिंह ने किया था, थोड़ा सा एक्सेप्ट कर देना है कि हाँ ये हुआ तो था, विभव कुमार ने किया तो था, अभद्रता की तो थी। फिर साइलेंस और थोड़ा सा एक्सेप्टेंस के बाद ब्रेजन डिफेंस, जिस प्रकार से जो व्यक्ति अभी गिरफ्तार हुआ है, दुशासन मॉडर्न काल का विभव कुमार, वो दिखता है दुर्योधन के साथ, अर्थात Arvind Kejriwal के साथ, लखनऊ एयरपोर्ट, सीएम के घर पर। मतलब कि जो थोड़ा सा एक्सेप्टेंस भी किया था, जिसमें कहा था हम सख्त कार्रवाई करेंगे, उसका कोई मतलब नहीं था। पूरा ब्रेजन डिफेंस किया जा रहा था इस व्यक्ति का जिसने आधुनिक काल के चीरहरण को अंजाम दिया। और अब ब्रेजन डिफेंस के बाद डिस्गस्टिंग ऑफेंस। बहत्तर घंटों में क्या हुआ आतिशी जी कि आपने ऐसा यू टर्न ले लिया? ऐसा यू टर्न, या तो संजय सिंह जी झूठ बोल रहे थे। कल जब आतिशी जी से पूछा गया कि संजय सिंह जी ने यह कहा है, तो स-, कहा कि संजय सिंह जी को एक ही तरफ की बात पता थी, दूसरे तरफ की बात पता नहीं थी। वाह, संजय सिंह जी बिना दूसरे तरफ की बात जाने प्रेस वार्ता करने बैठ गए। ये यही चलता है क्या Aam Aadmi Party में कि आधी अधूरी बातों पर प्रेस वार्ता कर दो? ये किसे हमें बेवकूफ बनाने के जो तर्क दिए जा रहे हैं। आज सवाल सिर्फ इतना है कि क्या संजय सिंह सच बोल रहे थे, या आज जब फोर्थ फेज में पहुंची Aam Aadmi Party, फ्रॉम थोड़ा थोड़ा acceptance to brazen offence, disgusting offence, तो आज स्ट्रेटेजी में चेंज किया गया है ताकि विक्टिम शेमिंग किया जाए। यह सवाल नंबर वन। सवाल नंबर दो, Arvind Kejriwal इस पूरे घटनाक्रम पर चुप क्यों हैं? आज संभवतः उनकी विभव कुमार दुशासन की गिरफ्तारी दुर्योधन के रेसिडेंस से हुई है आधुनिक काल के।
Arvind Kejriwal ji ने एक शब्द क्यों नहीं बोला? तीसरा सवाल, ये एक घंटे के घटनाक्रम में से ये 20-20, 30-30, 40-40 सेकंड की क्लिप्स सिलेक्टिवली लीक करके नैरेटिव बनाने का धंधा, ये वैसे इनका पुराना है, इनकी पूरी जमात का एक स्ट्रेटेजी है कि कटिंग क्लिप्स को लेकर, कटवा क्लिप्स लेकर अपने नैरेटिव को आगे करते रहो। ये उनकी पूरी जमात ने इसको मास्टरी इसमें की है, इनके इकोसिस्टम ने। भारतीय जनता पार्टी आज कोई आरोप नहीं लगा रही है। आज मैं आपको वंदना सिंह, Aam Aadmi Party की कार्यकर्ता है, वो कहती है, उनका ट्वीट कोट अनकोट कर रहा हूं, BJP को 20 साल पहले ही पता चल गया था, इसीलिए उन्होंने swati maliwal को परिवर्तन एनजीओ में प्लांट करवा दिया था, राइट? ये उनका ट्वीट है, आप लोग अभी चेक कर लो। उनका कल का भी एक ट्वीट है। अपने हिसाब से लिमिटेड वीडियो चंक्स एडिट करके डालने से, BJP का एजेंट बताने से कोई खत्म नहीं होने वाला ये मामला। उसके लिए तो अब जान से ही मरवाना पड़ेगा। क्या Aam Aadmi Party ऐसे प्लान कर रही है? क्या वो अब किसी को जान से भी मरवा सकती है क्या? क्योंकि यह सवाल केवल वंदना सिंह ने नहीं, इनके अलावा एक नवीन जयहिंद है जो swati maliwal जी के जानकार है, उन्होंने भी ये बात रखी है। वो कहती हैं आगे कि संघर्ष के लिए हम तैयार हैं। आज Aam Aadmi Party किसके साथ खड़ी है? एक ऐसे व्यक्ति के साथ जिसका पुराना इतिहास है, क्रिमिनल रिकॉर्ड है, बिभव कुमार का। हालांकि बिभव कुमार केवल एक पपेट है, केवल वो एक इंस्ट्रूमेंट है, चलाने वाला कोई और है, चलाने वाले केजरीवाल है। एक लॉजिकल बात, पीटने वाले आपसे, जो पिटी गई है वो आपसे, पिटाई का स्थान आपका निवास, पिटाई के गवाह आपके लोग, पिटाई की पुष्टि करने वाले आपके, नाम किसका किसी और का। ये गजब है, ये गजब स्ट्रेटेजी है इस पार्टी की। मतलब सारे किरदार आपके हैं और दोष किसी और पर डालना है। ये स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है भा-, Aam Aadmi Party का कि भारतीय जनता पार्टी का नाम लिए बगैर या उसको गाली दिए बगैर उनका तो दिन का खाना हजम नहीं होता।
Subscribe to midday india. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.